बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व में नई सरकार के गठन के बाद प्रदेश में Tejashwi yadav को उप मुख्यमंत्री समेत कई अहम विभागों की जिम्मेदारी सौंपी गई है, परंतु मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Tejashwi yadav के कुर्सी पर संकट के काले बादल छाने लगे हैं। शपथ ग्रहण के बाद हाल ही में तेजस्वी ने केंद्रीय जांच एजेंसियों पर निशाना साधते हुए कहा है कि वे चाहे तो उनके घर में ही दफ्तर बना लें, परंतु आईआरसीटीसी घोटाले का काला अध्याय एक बार फिर से CBI खोलने जा रही है। इस मामले में राबड़ी देवी और बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav सहित 11 लोगों को आरोपी बनाया गया है, जिसमें CBI के द्वारा 4 वर्ष पहले चार्जशीट दायर किया गया था, परंतु अभी तक उस पर बहस शुरू नहीं हो पाई है। हालांकि अब CBI ने हाई कोर्ट में एक अर्जी दाखिल कर आरोपी के अर्जी पर फैसले की मांग की है। CBI का कहना है कि कोर्ट से जो फैसला मिलेगा उसी के अनुसार आरोप तय किए जाएंगे। इसके साथ ही CBI ने हाई कोर्ट से आरोपों पर बहस शुरू करने की भी मांग की है। आईआरसीटीसी घोटाले की बात करें तो यह मामला 2004 का है। उस वक्त केंद्र में यूपीए की सरकार थी और lalu prasad yadav रेल मंत्री थे। लालू परिवार पर आरोप है कि उन लोगों ने टेंडर के नियम में बदलाव कर गलत तरीके से होटलों का आवंटन किया था और जिसमें Tejashwi yadav, राबड़ी देवी और lalu prasad yadav आरोपी हैं। आगे की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें AB NEWS.